वेरी नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे आप सब लोग? आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे, ये हमें पूर्ण विश्वास है। और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के लिए जो आपके प्लान्स हैं आप उसको पूरा करने के लिए कोशिश कर रहे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कि SI units के एडवांटेजेस क्या हैं, क्यों हम लोग SI units को पढ़ते हैं और ये बाकी यूनिट से अच्छे या सिंपल क्यों हैं। तो आओ इनकी कुछ देखते हैं कि इनकी इम्पोर्टेंस क्या है। आ, सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये जो SI system of units होता है, ये <clears throat> हमारे पास एक ब्रॉडर बेस है इन यूनिट्स का। ब्रॉडर बेस का मतलब है कि हमारे पास सेवन फंडामेंटल यूनिट्स होते हैं और दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स होते हैं। तो इनके सेवन जो यूनिट्स हैं इनकी हेल्प से <clears throat> हम लोग बड़ी आसानी से बाकी वाले यूनिट्स को ड्राइव कर सकते हैं। तो हमारे पास जैसे हमने पता है कि जो सात फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं जो उनके यूनिट्स हैं, तो वो हमारे पास बेस यूनिट्स हैं और साथ में हमारे पास टू <clears throat> सप्लीमेंट्री यूनिट्स हैं। टू जो हमारे पास क्या हैं, ये सप्लीमेंट्री यूनिट्स हैं और इनकी हेल्प से हम लोग सारे यूनिट्स को बना सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि इसका ब्रॉडर बेस है और साइंटिफिक और साइंटिफिक नोटेशन से हमने ये बनाए हैं, तो सात बेस यूनिट कौन से हैं फंडामेंटल वो हमें पता ही है, और दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटी जो है प्लेन एंगल सॉलिड एंगल होता है, और इसलिए भी ये SI units की एक बहुत बड़ी एडवांटेज आप इसको कह सकते हो। और दूसरा है हमारे पास कि ये जो SI system of unit है ये एब्सोल्यूट सिस्टम ऑफ यूनिट है। एब्सोल्यूट सिस्टम ऑफ यूनिट्स का मतलब होता है कि जिनकी हम बात कर रहे हैं वो है हमारे पास, है ना, ये हवा में नहीं है कि या ये ऐसे यूनिट्स नहीं है कि जो हमारे पास टाइम के साथ चेंज होने से चेंज होते हों, हम ये नहीं कह सकते ना। अगर हम लोग स्पेस और स्पेस एंड अगर हम टाइम को चेंज करें तो ये यूनिट उनके साथ चेंज नहीं होते। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कि जो मास है हमारे पास, जो हमारे पास लेंथ है हमारे पास, जो हमारे पास टाइम है हमारे पास, है ना। कहने का मतलब है कि किलोग्राम हो गया, मीटर हो गया, सेकंड हो गया, एटसेट्रा, और भी बहुत सारे और भी सात और दो नौ है हमारे पास, है ना। तो ये किलोग्राम मीटर सेकंड जो है ये समय टाइम के साथ बदलने वाले नहीं है, जो ह्यूमन कंटेक्स्ट की अगर हम बात करें तो, इसलिए एब्सोल्यूट सिस्टम ऑफ यूनिट है तो इम्पोर्टेंट तो है ही, है ना। नेक्स्ट है हमारे पास कि ये जो है एक रैशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स होता है। रैशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स का मतलब होता है कि जो यूनिट हमने बनाए हैं, ये किसी लॉजिक एंड रीजनिंग के ऊपर बेस्ड है और जितनी भी फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ हैं हमारे पास, जितनी फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ है, अगर मान लो same nature of physical quantity होगी तो उसका एक यूनिट होगा। एग्ज़ाम्पल के तौर पे हमारे पास जो एनर्जी है है ना? जो एनर्जी है, एनर्जी किसी फॉर्म की होगी, उसका यूनिट जो है वो जूल ही रहेगा। चाहे हमारे पास मैकेनिकल एनर्जी हो, हीट एनर्जी हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो, तो हम इसको जूल में ही मेजर करते हैं। तो इसलिए रैशनल सिस्टम ऑफ़ यूनिट है कि one kind nature of physical quantity होगी तो उसका एक ही यूनिट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास कि ये एक कोहेरेंट सिस्टम ऑफ़ यूनिट है। कोहेरेंट सिस्टम ऑफ़ यूनिट का मतलब होता है कि हमारे पास कोहेरेंट सिस्टम ऑफ़ यूनिट का मतलब है कि हमारे पास जो बेस बेस यूनिट्स होते हैं, बेस यूनिट्स होते हैं, उन्हीं का इस्तेमाल करके हम लोग जितने भी ड्राइव्ड यूनिट्स होते हैं, जितने भी हमारे पास ड्राइव्ड यूनिट्स हैं, उन सारे ड्राइव यूनिट्स को बेस यूनिट को मल्टीप्लाई करें सिंपली या डिवाइड करके हम उनको यूनिट को बना सकते हैं without any numerical factor. Example के तौर पे हम कहते हैं कि हमारे पास है स्पीड, हम हम सबको पता है कि स्पीड होती है distance upon time, distance upon time, और हमें पता है डिस्टेंस जो है वो लेंथ है, डिस्टेंस जो है वो लेंथ है, लेंथ अपॉन टाइम, और लेंथ का यूनिट जो होता है वो हमें सबको पता मीटर होता है, टाइम का होता है सेकंड। ध्यान देखिए मीटर पर सेकंड, हमने जो बेस यूनिट है उनको सिंपली डिवाइड करके इस यूनिट को बना दिया, कोई इसके साथ मल्टीपल फैक्टर नहीं है। तो ये कोहेरेंट सिस्टम ऑफ़ यूनिट है। कोहेरेंट सिस्टम ऑफ़ यूनिट मतलब कि हम सारे ड्राइव यूनिट्स को बेस यूनिट से सिंपली मल्टीप्लाई जो है डिवाइड करके हम उनको बना सकते हैं without any multiple multiple factor. तो सिंपल है और इसलिए पूरी साइंसेज में अप्लाई होता है। नेक्स्ट हमारे पास कि ये एक मैट्रिक सिस्टम ऑफ़ यूनिट है। मैट्रिक सिस्टम ऑफ़ यूनिट का मतलब होता है कि अगर हमने किसी यूनिट का सब यूनिट या मल्टीपल यूनिट लेना है तो सिंपली हम लोग मल्टीप्लाई या टेन की रेज पावर की फॉर्म में हम उसको क्रिएट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखो कि हमारे पास मान लो मेरे पास पॉइंट फाइव किलोग्राम है, तो पॉइंट फाइव किलोग्राम को मैं फाइव इंटू टेन की माइनस वन किलोग्राम भी कर सकता हूँ। तो यानी कि ये सब यूनिट था किलोग्राम का, तो हमने इसको टेन की पावर में हमने इसको कन्वर्ट करके कर दिया। तो क्योंकि डेसिमल सिस्टम और ये जो मैट्रिक सिस्टम है कैलकुलेशन में सिंपलिसिटी है, बड़ा आसानी से समझ आता है, तो इसलिए ये जो है ऐसा यूनिट जो है हम लोग अडॉप्ट करते हैं और ये बड़ा सिंपल है और इसके जितने भी सब मल्टीपल हैं या मल्टीपल्स हैं उनको आसानी से हम लोग टेन की रेज पावर में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। आ, हमारे पास <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास कि ये जो है हमारे पास SI system of units होते हैं, ये जो एम के सिस्टम था उसी का एक modern modernise and improved form है। <clears throat> एम के सिस्टम मैकेनिक्स हमने पहले पढ़ रखा था, तो उसी का ये मॉडर्नाइज सिस्टम था और उसका इम्प्रूव वर्जन था, तो इसलिए ये आसान है और अप्लाई करने में भी बड़ा इजी है। पहले हमें पता कि हमारे पास जो मैकेनिक्स मैकेनिक्स जो ब्रांच है फिजिक्स की, उसमें हमारे पास जो बेस क्वान्टिटीज होती थी वो होती थी लेंथ होता था, वो हमारे पास मास होता था और वो हमारे पास टाइम होता था। ये तीन हमारे पास बेस क्वांटिटी थी और इसी की एक्सटेंशन करके हमने इसको सेवन और दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटी किया, तो आसानी से ये हमारे पकड़ में है और हम इसको करते हैं। नेक्स्ट है कि अगर हम क्या करेंगे ऐसे सिस्टम की बात करते हैं तो आ, हमारे पास हम जो सिंबल अप्लाई कर रखे हैं इसके लिए, मान लो यूनिट्स के लिए जो सिंबल अप्लाई कर रखे हैं ऐसे सिस्टम में, <coughs> सॉरी, कोई भी लैंग्वेज हम यूज़ करें ये सिंबल चेंज नहीं होते। मैं किसी भी आ, अगर लैंग्वेज में बात करूंगा तो जो मेरे पास मान लो फोर्स है और वो फोर्स का यूनिट मैं जो है ये न्यूटन को ही मानूंगा, ठीक है, और सिंबल इसका जो एन है तो एन ही रहेगा, चाहे मैं हिंदी की बात करूँ संस्कृत की बात करूँ तो मैं इसको न्यूटन से ही इसको रिप्रेजेंट करूँगा। और ये भी एक इसकी सिंपलिसिटी है। और ये अभी हमारे पास मोटे मोटे हम कह सकते हैं कि ये चार पांच बातें हैं ऐसे सिस्टम यूनिट्स की, जिसके लिए ये हमारे पास हम कहते हैं कि SI सिस्टम जो है ये एक बेस्ट और सिंपल और मोस्ट सूटेबल यूनिट है। जैसे एब्सोल्यूट सिस्टम ऑफ यूनिट्स होता है, कोहेरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट है, रैशनल सिस्टम ऑफ यूनिट है और मैट्रिक सिस्टम ऑफ यूनिट है, और हमारे पास ये मॉडर्नाइज एंड इम्प्रूव्ड फॉर्म है एम के सिस्टम की। और इतनी क्वालिटी है इसमें कि हम किसी भी ब्रांच को अगर इसमें अप्लाई करें तो बड़ी आसानी से हम लोग जो है आ, ये पढ़ सकते हैं। तो ये हमने बताया आपको कि ये इसके मेन जो है आ, पांच एलिमेंट्स हैं जो इसको बाकियों से यूनिक बनाते हैं और इन्हीं को इस्तेमाल करके हम बड़ी आसानी से बड़े सारे जितनी फिजिकल क्वान्टिटी उनको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे पास कि SI यूनिट्स की एडवांटेज क्या है और ये एडवांटेजेस हमने देखी। इसलिए अगर आप साइंस और मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हो तो आपको SI system of units के बारे में ज्ञान होना चाहिए। इन the last अपना ख्याल रखें बहुत सारा और एजुकेशन पे अपना फोकस करें। हम लोग फिर भी कहते हैं कि अगर आपको आम लाइफ से एक अच्छी लाइफ जीनी है तो education plays very important role. अपने आप को शिक्षित करें और जहाँ तक हो सकता है कि लोगों की हेल्प भी करें। Thank you for watching. Take very good care of yourself. Love you and Jai Hind.